नमस्कार दोस्तों, देखिए आप सबने बिहार इंस्ट्रक्टर का एग्ज़ाम दिया होगा आईटीआई इंस्ट्रक्टर के लिए, तो उसका रिज़ल्ट का नोटिफिकेशन कुछ ऐसा इस प्रकार से देखने को आपको मिलेगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, BTSC ITI instructor result 2023 latest news. आपको मैं बता दूं कि ये जो है ये आपको आपके लिए स्पेशल है। देख सकते हैं यहाँ पे बिहार तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा जो वैकेंसी हुई थी, ठीक है, इसमें देख सकते हैं लिखा हुआ है बिहार आईटीआई इंस्ट्रक्टर का रिजल्ट कब आएगा, यहाँ चेक करें। मतलब यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और आप ऊपर में भी देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने आईटीआई इंस्ट्रक्टर लिखित परीक्षा का आयोजन सात, नौ, दस, सोलह सितंबर को किया है। परीक्षा में बड़ी संख्या में उम्मीदवार शामिल रहे हैं, जिनके परिणामों की घोषणा के लिए विभाग तैयारी कर रहा है। बीटीएससी आईटीआई इंस्ट्रक्टर रिजल्ट के जारी होने को लेकर यह अनुमान किया जा रहा है कि बीटीएससी आईटीआई इंस्ट्रक्टर का रिजल्ट अक्टूबर 2023 में ऑफिशियल वेबसाइट जो है W W W dot B T S C dot B I H dot N I C dot in पर जारी किया जाएगा। उम्मीदवार परिणाम की घोषणा के बाद नीचे दिए गए लिंक से बिहार आईटीआई इंस्ट्रक्टर का रिजल्ट पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्त ये वीडियो आज बना रहा हूँ मैं पंद्रह जनवरी को, और अभी तक जो है रिजल्ट नहीं घोषित की गई है। इसके पीछे क्या कुछ कारण है, क्यों डिले हो रहा है, ये सारी चीज़ों पे चर्चा करने वाले हैं हम। तो आपकी जानकारी के लिए आप लोग भी परेशान होंगे, पता नहीं रिजल्ट कब आएगा और क्या होगा। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, रिजल्ट में देरी होने के पीछे बहुत कुछ कारण है। जैसे कि एग्ज़ाम तो हो गया, कुछ लोगों का एग्ज़ाम जैसे एस सी बी टी वालों का बाद में हुआ, डिप्लोमा डिग्री वालों का बाद में हुआ, तो ये सारा चीज़ विभाग शायद ये कर रही है कि सबका रिजल्ट एक साथ देगी। हो सकता है फरवरी या मार्च के लास्ट तक ये रिजल्ट आने का संभावना जताया जा रहा है, लेकिन अभी भी कुछ कहा नहीं जा सकता है। हो सकता है रिजल्ट आपका अटक भी सकता है, क्योंकि कोर्ट में केस भी चल रहा है, कुछ लोगों ने केस भी कर रखा है, ठीक है। तो इसकी वजह से, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे Bihar B Bihar B T S C Bihar I T I instructor result P D F download, cut off marks, merit list, ये सब चीज़ ऐसे ही बस डाला हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बिहार आईटीआई instructor result 2023 PDF download. फिर यहाँ बस वही चीज़, बिहार आईटीआई इंस्ट्रक्टर पदों की लिखित परीक्षा में भाग लेने वाले उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा और पदों के अनुभव अनुसार अनुभव परीक्षण से किया जाएगा। जो उम्मीदवार बिहार आईटीआई instructor exam के लिए न्यूनतम पास अंक यानी कट ऑफ मार्क्स प्राप्त करेंगे, उन्हें अंतिम चयन के लिए अनुभव परीक्षण या दस्तावेज सत्यापन प्रक्रिया से गुजरना होगा। आईटीआई इंस्ट्रक्टर के 910 पदों पर चयन के लिए अंतिम सूची का निर्माण किया जाएगा, जिसमें उन उम्मीदवारों का नाम शामिल होगा जिन्होंने बिहार आईटीआई इंस्ट्रक्टर भर्ती चयन परीक्षाओं में बेहतर प्रदर्शन किया है। Bihar ITI instructor result cut off merit list की अधिक जानकारी के लिए आपको आगे भी देखना पड़ेगा। देखिए, यह है डिपार्टमेंट का name, Bihar technical service commission, exam name instructor, ITI instructor, post का नाम आप लोगों ने देखा है, 910 टोटल पोस्ट थे। एग्ज़ाम का डेट भी मैं बता चुका हूँ, सात नौ दस सोलह सितंबर में हुआ था। ठीक है, इसका रिजल्ट अभी नहीं आया है। एडमिट कार्ड जारी हुआ था इसका लास्ट वीक अक्टूबर में, यही इसका वेबसाइट है। और देख सकते हैं यहाँ पे कि नियुक्ति के लिए भर्ती का आयोजन, भर्ती परीक्षा का आयोजन जो किया गया था सितंबर में, आईटीआई इंस्ट्रक्टर लिखित परीक्षा में शामिल रहे उम्मीदवारों की संख्या को रिक्त पदों के अनुरूप करने के लिए अनुभव परीक्षण परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट करने के लिए Bihar ITI instructor cut off marks 2023 categories wise जारी की जाएगी। हमने इस पेज में BTSC Bihar ITI instructor result 2023 expected cut off को अपडेट किया है। आधिकारिक आईटीआई इंस्ट्रक्टर पदों की कट ऑफ रिजल्ट के साथ जारी की जाएगी, जिसे नीचे आधिकारिक लिंक से डाउनलोड कर पाएंगे। आगे आप देख सकते हैं कि BTSC ITI instructor merit list 2023 यहाँ पे कुछ दिख रहा है। बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने आईटीआई इंस्ट्रक्टर पदों की परीक्षा का आयोजन जो सितंबर माह में किया था, निम्नलिखित डेटों में सफलतापूर्वक उन्होंने कर लिया है, पूरा कर लिया है। बिहार आईटीआई इंस्ट्रक्टर के 910 पदों पर उम्मीदवारों के चयन के लिए मेरिट सूची प्रकाशित की जाएगी, जिसमें आईटीआई इंस्ट्रक्टर परीक्षा के चरणों में लिखित परीक्षा, अनुभव परीक्षण वगैरह वगैरह ये सब चीज़ करें किए जाएंगे। उन सभी उम्मीदवारों के चयन की पुष्टि के लिए बिहार आईटीआई मेरिट लिस्ट में नाम शामिल किया जाएगा। BTSC ITI instructor merit list सभी चरणों की परीक्षा यानी अंतिम दस्तावेज सत्यापन प्रक्रिया के सामने।
वोल्टेज धीरे।
आगे आपको बताते हैं how to download link. ये सब लिंक जो दिखा रहे हैं ये लोग वेबसाइट पे, ये सब बेकार का है, कहीं से कुछ होने जाने को नहीं है, ठीक है। ये सब बस आप लोग पहले भी कर चुके हैं। तो थोड़ा सा दोस्तों आप लोगों के लिए बस यही मैं कहना चाहूँगा, थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। कुछ लोगों ने केस भी कर रखा है पटना हाई कोर्ट में, सीटीआई कंपलसरी हो या जो संविदा पे हैं, जो गेस्ट में हैं, और डोमिसाइल को लेकर के इससे पहले भी पटना हाई कोर्ट से ऑर्डर आया था जो सीटीआई कंपलसरी करने के लिए, लेकिन अभी तक एग्ज़ाम जो हुआ है इसमें अभी उसमें सीटीआई कंपलसरी नहीं किया गया है। इस सब, इन सब चीज़ों को लेकर के पटना हाई कोर्ट में याचिका दायर किया जा चुका है, कुछ लोगों ने किया है, जैसा कि हमारे एक्सपर्ट के द्वारा हमें जानकारी मिली है। तो आप लोगों तक सोचा हूँ कि आज अपडेट कर देता हूँ, छोटा सा वीडियो है, आप लोग ध्यान से देखिए और अपने मित्रों दोस्तों तक शेयर करिए इसको खूब जम के। और जल्द ही मैं कल परसों में एक धमाकेदार वीडियो लेके आ रहा हूँ, जो रिजल्ट कब आएगी और केस अगर हुआ है तो क्यों हुआ है, सारी डिटेल्स पे मैं बात करूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Okay bye.